सोलन में कॉबिट के मामलों में लगतार गिरावट दर्श की जा रही है। वो मेका निभा रहा है सोलन बासियों को बताया जा रहा है कि अगर भै थोड़ी सी डिलाए भी देंगे तो करोना उसे अपना शिकार बना सकता है इसलिए बेशक बैक्सिन आ गई है लेकिन इस समय और चोकनने रहने की आपशकता है अधिक जानकारी देते हुए जिला स्वास उन्होंने बताया कि पहले करोना संक्रमन की प्रतिशत सोलन में 8 प्रतिशती लेकिन अब संक्रमन घटकर केबल 2 प्रतिशत ही रह क्या है जिसकी मुख्य बजा लोगों की जाग रुखता है उन्होंने कहा कि जब से करोना की वैक्सिन आई है तब से शेहर बासियों के दिलो बहुत ज़ादा डाउन आई है, मतलब अब हमारे cases जो है, वो काफी कम आ रहे हैं, आभी तक हमने जो है, वो 90,000 के करीब cases करें, मतलब टेस्ट करें हैं, कोविड के टेस्ट करें हैं, और जिन में से 6,725 हमारे case जो है, वो positive आये थे, लेकिन अगर हम पिछले महिने का data देखे तो positivity काफी कम है, पहले ही यह positivity हमारी 8% थी, अगर हम पुरानी positivity को छोड़ दें और सिर्फ एक महीने की देखें तो यह maximum 1-2% हमारी इस महीने की positivity है, हाँ मेरा यह कहना है कि जब से COVID की vaccine आई है, थोड़ा सा लोगों में भी यह हुआ है कि हाँ में इससे जो COVID का जो fear था, वो काफी हद तक लोगों में कम हुआ है, और दूसरी बात जो थी कि जो हमारा main campaign है कि जो है hand washing, mask लगा के रखना, और दोगल्ज की दूरी बना के रखना, उस चीज को जो लोग हैं वो काफी हद तक follow कर रहे हैं और उसकी बज़े से भी corona होने की जो rate है, दर है, उसमें काफी कमी आई है